तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, पूर्ण रूप से कंप्लीट होगा। बड़ा ही मज़ेदार चैप्टर है। देखिए चैप्टर का नाम है Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq। इतना लंबा चैप्टर का नाम सुनकर आप लोग डर ही गए होंगे, ओ माई गॉड इतना लंबा चैप्टर है, आखिर इसमें पढ़ना क्या है। तो समझिए इसमें आखिर पढ़ना क्या है आप लोगों को। Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq का मतलब यह हुआ कि वैसे पुराने पुराने लफ्ज़, यानी कि वैसे Baaz purane lafz, ऐसे पुराने पुराने लफ्ज़ जिसको हम लोग अपनी ज़ुबान में, अपनी भाषा में सदियों से बोलते चले आ रहे हैं, उन सभी लफ्ज़ों की इस चैप्टर में तहकीक की गई है, यानी कि रिसर्च किया गया है कि आखिर वो लफ्ज़ किस ज़ुबान से हमारी ज़ुबान में आए हैं और उस ज़ुबान में उस लफ्ज़ का मानी क्या है, यानी कि मतलब क्या है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq का मतलब क्या है और इस चैप्टर में आप लोगों को क्या पढ़ना है। जी हाँ, पुराने लफ्ज़ों के बारे में पढ़ना है कि आखिर वो लफ्ज़ किस ज़ुबान से आए हैं, जिस ज़ुबान, जिस लफ्ज़ को हम लोग सदियों से बोलते चले आ रहे हैं, आखिर उसके बारे में हमें पता तो होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए इफ्तारी आप लोग सुने होंगे, अभी रमज़ान का महीना भी चल रहा है, ठीक है, तो रोज़, रोज़ा हम लोग खोलते हैं जिस भोजन से, उसको हम लोग इफ्तारी कहते हैं। तो आखिर ये जो इफ्तारी लफ्ज़ है ये हम लोग सदियों से बोलते चले आ रहे हैं, लेकिन इफ्तारी लफ्ज़ क्या ये अपनी ज़ुबान का लफ्ज़ है? आखिर ये बना, इफ्तारी लफ्ज़ कैसे बना है, कहाँ से आया है और जिस ज़ुबान से, जिस भाषा से ये लफ्ज़ आया है उस भाषा में उसका क्या मतलब हुआ, ये हर एक चीज़ आप लोगों को जानना है। तो चैप्टर तो मज़ेदार लग रहा है, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, ताकि इस चैप्टर से कहीं से भी किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछे आप लोग एग्जाम में तो आप लोग छोड़ कर ना आए। चैप्टर मज़ेदार है लेकिन साथ में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर से कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे मैं आप लोग को बताते चलूँगी। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले, यानी कि इस चैप्टर को पढ़ने से पहले, सबसे पहले इस चैप्टर के राइटर जो हैं, लेखक, उनके बारे में जानना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq, इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो हैं Sayyed suleman nadwi, यानी कि मुसन्निफ़ का क्या नाम है, Sayyed suleman nadwi। ये चैप्टर एक मजमून है, यानी कि ऐसे निबंध है, और जो इंसान, जो शख्स मजमून लिखता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, मजमून निगार कहते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ से इस तरह से भी पूछ सकता है कि Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq मजमून के मजमून निगार कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा Sayyed suleman nadwi। तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे आप लोग धीरे से टिक कर दीजिएगा, नहीं तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq के मुसन्निफ़ कौन है। तो मुसन्निफ़ यानी कि लेखक Sayyed suleman nadwi ही हैं। तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे धीरे से टिक करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग Sayyed suleman nadwi के बारे में पढ़ते हैं और इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है। अगर आप लोग के मोबाइल में टेलीग्राम ऐप है ओपन करें और Gyapan academy ऑफिशियल सर्च करें, आप लोग को दिख जाएगा टेलीग्राम चैनल, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। नहीं तो अगर आप लोग को ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके भी जुड़ सकते हैं।
तो वहाँ पर इसके पहले जो हम लोग चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, यानी कि चैप्टर नंबर वन और टू, दोनों चैप्टर का free of cost PDF upload किया जा चुका है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में भी जो हम लोग तीसरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे इसका भी पीडीएफ अपलोड कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर आप लोगों की तैयारी करवाई जा रही है। बस आप लोगों को इसके बदले में वीडियोस को लाइक शेयर करना है। फटाफट स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अभी लाइव क्लासेज नहीं हो रहे हैं, लेकिन जब लाइव क्लास होगा तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, डेट और टाइमिंग बता दिया जाएगा, तो आप लोग टेंशन नहीं ले। अभी तो आप लोगों को चैप्टर कंप्लीट कराया जा रहा है, जब ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव होगा तब लाइव होता है, ठीक है। तो लाइव क्लास जब भी, भी होगा आप लोगों को बता दिया जाएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल आप लोगों को चैप्टर कंप्लीट कराया जा रहा है। अगर आप लोगों को बोर्ड पर लिखा हुआ धुंधला दिखाई दे रहा है तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, फोर एटी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी नहीं तो टेन एटी पिक्सल में कर कर देखिए, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। जूम भी कर सकते हैं, जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं। यूट्यूब ने सभी तरह के फीचर्स को दे रखा है, ठीक है। रमज़ान का महीना चल रहा है, अभी रमज़ान में रोज़ा रखकर इतना फास्ट बोला भी नहीं जाता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि फास्ट मतलब जितना जल्दी हो सके कम समय में आप लोगों को ज़्यादा नॉलेज दे पाऊँ। तो अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो की स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है, उस पर क्लिक करेंगे, स्पीड बढ़ाने और घटाने दोनों का ऑप्शन आता है। तो अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो की स्पीड बढ़ा लीजिए। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो और भी ज़्यादा आप लोग वीडियो को स्लो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Sayyed suleman nadwi के बारे में देखिए इतना लंबा चौड़ा डिटेल्स में लिख दी हूँ और फिर से एक बार बोल रही हूँ कि अगर आप लोगों को धुंधला दिखाई दे रहा है तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए, ठीक है। इनकी पैदाइश हुई थी 22 नवंबर अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी को। कहाँ पर? तो दसना, नालंदा ज़िला, बिहार, यानी कि बिहार के नालंदा ज़िला के दसना नाम का कोई एक मर्दुमखेज बस्ती है, वहीं पर Sayyed suleman nadwi की पैदाइश हुई थी। कब? तो 22 नवंबर अट्ठारह सौ चौरासी ईस्वी को, ठीक है ना। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम है हकीम सैयद अबुल हसन, हकीम सैयद अबुल हसन। और अगर बात करें इनकी इब्तदाई तालीम की यानी कि शुरुआती शिक्षा की, तो इनकी इब्तदाई तालीम इनके गांव के मुअल्लिम से हासिल हुई थी, लेकिन आगे की तालीम हासिल करने के लिए, आगे की पढ़ाई लिखाई करने के लिए ये फुलवारी, फुलवारी शरीफ में गए, यानी कि फुलवारी शरीफ गए थे। और फिर फुलवारी शरीफ में तालीम हासिल करने के बाद मदरसा इमदादिया दरभंगा में दाखिल हुए, यानी कि वहाँ पर इनका एडमिशन हो गया, वहाँ पर भी पढ़ाई पूरी किए। और फिर आला तालीम का शौक़ था इनके पास, तो और आगे की तालीम हासिल करने के लिए, आला तालीम हासिल करने के लिए ये दारुल उलूम नदवतुल उलमा में दाखिल हुए। उन्नीस सौ एक में दारुल उलूम नदवतुल उलमा ये पहुँचे और वहीं पर इनकी मुलाकात हुई थी शिबली नुमानी से। जी हाँ, शिबली नुमानी Sayyed suleman nadwi के उस्ताद यानी कि टीचर हैं। और जो भी Sayyed suleman nadwi लिखा करते थे ना, तो उसमें राय मशवरे लेने का काम करते थे शिबली नुमानी से, याद रखिएगा। तो Sayyed suleman nadwi जो है उनकी मुलाकात शिबली नमानी से कहाँ हुई? तो दारुल उलूम नदवतुल उलमा में। कब हुई? तो उन्नीस सौ एक में ये पहुँचे थे तो उसी वक्त हुई थी, ठीक है। अब याद रखिएगा Sayyed suleman nadwi जो है ना, पटना के रिसाला अल पंच से उन्नीस सौ दो ईस्वी में, यहाँ पर एकदम ध्यान से सुनिए हमारी बात को, पटना का एक रिसाला है यानी कि पत्रिका जिसका नाम है अल पंच, तो अल पंच से उन्नीस सौ दो ईस्वी में इनका पहला मजमून यानी कि पहला निबंध शाये हुआ जिसका नाम था ख़ातूनों की तालीम। ख़ातूनों की तालीम ये इनका पहला मजमून का नाम है। क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोगों के एग्जाम में कि Sayyed suleman nadwi के पहले मजमून का नाम क्या है, तो ख़ातूनों की तालीम ऑप्शन में दिया रहेगा, धीरे से टिक करना है। या फिर क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से भी पूछ सकता है कि Sayyed suleman nadwi के पहले मजमून को किस रिसाला से शाये किया गया, यानी कि किस पत्रिका से शाये किया, तो अल पंच से शाये किया गया था। और कब शाये हुआ यानी कि कब प्रकाशित हुआ, तो उन्नीस सौ दो ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि Sayyed suleman nadwi की मुलाकात शिबली नमानी से कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहता है दारुल उलूम नदवतुल उलमा। यहाँ तक कि क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि Sayyed suleman nadwi की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहता है नालंदा ज़िला, ठीक है। और हो सकता है कि दसना भी दे दे, यानी कि एक बार क्वेश्चन पूछा था कि Sayyed suleman nadwi की पैदाइश कहाँ हुई, तो ऑप्शन में दिया था नालंदा ज़िला। और एक बार जब क्वेश्चन पूछा था यही क्वेश्चन सेम टू सेम कि Sayyed suleman nadwi की पैदाइश कहाँ हुई, तो ऑप्शन में नालंदा ज़िला ना देकर दसना दिया था, ठीक है। तो ये दोनों याद रखिएगा, बिहार के नालंदा ज़िला के दसना में, ठीक है। मतलब जहाँ जहाँ से जिस जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोगों को मैं बताते चल रही हूँ, ताकि आप लोग को वो चीज़ें माइंड में फिट हो जाए कि हाँ यहाँ से इस इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए उन्नीस सौ दो में तो इनका पहला मजमून यानी कि पहला निबंध ख़ातूनों की तालीम शाये हो गया, यानी कि प्रकाशित किया गया। और उसी साल इनका एक और मजमून शाये किया गया जिसका नाम था आखिर वक्त, लाहौर से ये शाये किया गया था यानी कि प्रकाशित किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उन्नीस सौ तीन में यानी कि उन्नीस सौ दो में तो इनका पहला मजमून शाये हो गया ख़ातूनों की तालीम, और उसी साल एक और मजमून शाये हो गया आखिर वक्त। और उन्नीस सौ तीन में इनके अशार, नज़्में, गज़लें भी शाये होने लगी, यानी कि इनकी शेर व शायरी यानी कि शायरी भी लिखने लगे, नज़्म भी लिखा करते थे और गज़ल भी लिखा करते थे। तो उन्नीस सौ तीन में अशार, नज़्में और गज़लें भी इनके शाये होने लगे, ठीक है। उन्नीस सौ छः में याद रखिएगा ये एक रिसाला यानी कि पत्रिका अल नदू से वाबस्ता यानी कि संबंधित हो गए। ये तो क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, लेकिन हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में पूछ दे, ठीक है। उन्नीस सौ तेरह में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार अल हलाल से ये वाबस्ता हो गए यानी कि संबंधित हो गए। कब? तो उन्नीस सौ तेरह में। याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का जो अखबार था अल हलाल, उससे ये कब संबंधित हुए, इनका ताल्लुक था उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में, मतलब ये वाबस्ता हो गए, ठीक है। और याद रखना है Sayyed suleman nadwi का जो ख़ास मैदान था वो था अरबी अदब, इस्लामियात, सवाना, अदबियात, तरतीब व तदवीन। क्वेश्चन यहाँ पर सब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि Sayyed suleman nadwi का ख़ास मैदान क्या था, तो ये आप लोगों को लिखना पड़ेगा। उनका ख़ास मैदान था अरबी अदब, यानी कि अरबी अदब में दिलचस्पी रखते थे, इस्लामियात में दिलचस्पी रखते थे, सवाना यानी कि बायोग्राफी में दिलचस्पी रखते थे, अदबियात, लिटरेचर, तदबीर व तदवीन व तदवीन, तरतीब व तदवीन, ठीक है। तो ये इनके ख़ास मैदान है। आगे बढ़ते हैं। उर्दू ज़ुबान से मुतालिक मज़ामीन का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जो कि Sayyed suleman nadwi के द्वारा लिखा गया था, जैसे कि नक़ूस सुलेमानी, हमारी ज़ुबान का नाम, मज़ामीन सुलेमान, मुक़ालात सुलेमान। मुक़ालात सही लिखा है, आप लोग सोच रहे होंगे कि मुलाकात होगा, जी नहीं, मुलाकात नहीं, मुक़ालात, मुक़ालात सुलेमान। तो ये जितने भी मज़मून हैं ये सभी मज़मून Sayyed suleman nadwi द्वारा लिखे गए हैं, उर्दू ज़ुबान के ये मज़मून हैं, ठीक है, मतलब उर्दू ज़ुबान से मुतालिक मज़मून। उसी तरीके से शिबली नुमानी की हयात पर इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था हयात शिबली, यानी कि अपने उस्ताद टीचर के ऊपर, अपने इनके टीचर का क्या नाम था, शिबली नुमानी, और शिबली नुमानी की हयात यानी कि उनकी ज़िंदगी पर Sayyed suleman nadwi जो है ना एक किताब लिखे थे जिसका क्या नाम था, हयात शिबली, और ये आठ जिल्दों में प्रकाशित हुआ था, यानी कि आठ जिल्दों में शाये हुआ था, ठीक है। और यहाँ तक कि शिबली नुमानी जो है ना सीरतुन नबी, सीरतुन नबी जो है उसका एक जिल्द लिखे थे और बा-, उसके बाद इनकी मौत हो गई, यानी कि इनका इंतकाल हो गया। तो बाकी दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी जितनी भी जिल्दें थीं वो Sayyed suleman nadwi जो है ना उसको मुकम्मल किए लिख कर। तो क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से पूछ सकता है कि शिबली नुमानी जो सीरतुन नबी लिखे थे उसको मुकम्मल किसने किया, तो उसको मुकल-, मुकम्मल करने का काम Sayyed suleman nadwi किए थे, ठीक है, यानी कि पूरा कर दिए। सीरतुन नबी जो शिबली नुमानी लिख रहे थे उसकी पहली जिल्द ही लिखे थे, बाकी दूसरी पहली जिल्द ही लिखे थे तब तक उनका इंतकाल हो गया। तो दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं और छठी ये सभी जिल्द को पूरा करने का, मुकम्मल करने का काम Sayyed suleman nadwi किए, यानी कि अपने उस्ताद की ख्वाहिश को ये पूरा किए थे। और अपने उस्ताद यानी कि शिबली नुमानी की हयात यानी कि ज़िंदगी पर इन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम था हयात शिबली, जो कि आठ जिल्दों में शाये हुआ। इनके मशहूर किताब का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि अरब व हिंद के ताल्लुकात, अरबों की जहाज़ रानी, सीरत आयशा, हया, हयाम, हयाम व रहमत आलम, ठीक है। तो ये जो है ना मशहूर किताबें हैं Sayyed suleman nadwi की। और आखिर में इनका इंतकाल हो गया था तेईस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को कराची में। तो यहाँ पर हो जाता है Sayyed suleman nadwi के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट, जो भी दिया गया था आप लोगों के बुक में सारा मैं लिख दी हूँ Sayyed suleman nadwi के बारे में, और हर एक पॉइंट तो बता ही दी, बस आप लोगों को इसको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, Baaz purane lafzo ki nayi tahqeeq। इस चैप्टर में आखिर बताया क्या गया है, यानी कि जो मजमून लिखा गया इस मजमून में क्या बताया गया है। इस चैप्टर में सबसे पहले तो स्टार्टिंग में Sayyed suleman nadwi लोगों से पूछे हैं कि बताइए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है, यानी कि जो हम लोग भोजन करते हैं, खाना खाते हैं, तो खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है, लोगों से पूछे हैं। सुबह का नाश्ता ज़रूरी है कि बारह बजे का लंच ज़रूरी है कि रात का डिनर ज़रूरी है, यानी कि ब्रेकफास्ट, लंच की डिनर। तो Sayyed suleman nadwi बताए हैं कि अलग-अलग लोग जो है ना इसका जवाब अलग-अलग देंगे, यानी कि अलग-अलग लोगों की अलग-अलग राय होगी। कुछ लोग कहेंगे कि सुबह का नाश्ता ज़रूरी है, कुछ लोग कहेंगे कि बारह बजे का लंच ज़रूरी है, कुछ लोग कहेंगे कि रात का डिनर ज़रूरी है। लेकिन Sayyed suleman nadwi अपने हिसाब से अनु, अपने अनुभव के बेस पर बताए हैं कि खानों में जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना है वो है नाश्ता। क्योंकि हम लोग रात का डिनर करके सो जाते हैं और रात भर हमारा पेट खाली रहता है, यानी कि रात भर भूखे रहते हैं और सुबह उठते हैं तो हमें कुछ ना कुछ खाने को चाहिए, तभी तो दिन की नैया पार लगेगी। तो हम जब सुबह में खा लेते हैं, यानी कि नाश्ता कर लेते हैं, ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, तो दिन की नैया पार लग जाती है, दिन अच्छे से गुजरता है। तो इसी वजह से Sayyed suleman nadwi बताए हैं कि खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना क्या है, नाश्ता है। लेकिन अलग अलग ज़बानें में जो है ना, नाश्ता को भूख तोड़ने की इस्तिलाह बना दी गई है। क्यों बना दी गई है? क्योंकि रात को जैसे कि हम लोग खाना खाकर यानी कि डिनर करके सो जाते हैं तो रात भर पेट खाली रहता है, ठीक है, यानी कि एक तरह से समझिए कि हम लोग भूखे रहते हैं और जब सुबह में उठते हैं तो ब्रेकफास्ट करते हैं, यानी कि नाश्ता करते हैं, जिसकी वजह से वो भूख टूट जाती है। तो इसी वजह से अलग ज़ुबानों में यानी कि दूसरे ज़ुबानों में नाश्ता को भूख तोड़ने की इस्तिलाह भी कही गई है। और हाँ, एक और चीज़ Sayyed suleman nadwi के बारे में जानिएगा, वो खुद बता रहे हैं कि मैं दो ज़ुबानों में माहिर हूँ, यानी कि दो भाषा में माहिर हूँ, एक पूरब की ज़ुबान और एक पश्चिम की ज़ुबान। यानी कि मैं दो ज़ुबानों में माहिर हूँ, एक पूरब की और एक पश्चिम की। पूरब की ज़ुबान से क्या मुराद है? अरबी ज़ुबान। और पश्चिम की ज़ुबान से क्या मुराद है? अंग्रेज़ी ज़ुबान। यानी कि Sayyed suleman nadwi जो है ना, वो दो ज़ुबानें जानते हैं, दो भाषा जानते हैं, पहला अरबी, दूसरा अंग्रेज़ी। अरबी को वो पूरब कह रहे हैं और अंग्रेज़ी को पश्चिम कह रहे हैं, यानी कि एक पूरब की और एक पश्चिम की, ठीक है ना। अब देखिए आगे बताया गया इस चैप्टर में, यानी कि Sayyed suleman nadwi बता रहे हैं, यही तहकीक यानी कि रिसर्च किए हैं और रिसर्च करके बता रहे हैं कि ये जो नाश्ता है ना, आप समझिए कि इसको भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्यों बना दी गई है। नाश्ता जो है ना, नाश्ता को अरबी में कहा जाता है फ़तूर। क्या कहते हैं हम लोग? फ़तूर कहते हैं। नाश्ता को अरबी में फ़तूर कहा जाता है। और फ़तूर का मानी होता है रोज़ा की भूख को तोड़ना, यानी कि जब हम लोग रोज़ा रहते हैं, इनफैक्ट अभी भी हम रोज़ा ही हैं और आप लोग भी होंगे क्योंकि रमज़ान का महीना चल रहा है, तो रोज़ा की भूख को तोड़ना फ़तूर का मानी होता है। और फ़तूर से ही इफ़्तार बना हुआ है, इफ़्तार, और इफ़्तार से ही इफ़्तारी बनी हुई है। यानी कि इफ़्तार की हम लोग दुआ करते हैं, जब मगरिब का अज़ान होता है तो हम लोग इफ़्तारी करने के लिए, या इफ़्तारी का मतलब क्या, जिस भोजन से हम लोग इफ़्तार करते हैं, यानी कि जिस भोजन से हम अपनी रोज़ा की भूख को तोड़ते हैं, उस भोजन को, उस खाना को कहा जाता है इफ़्तारी, ठीक है। तो सोचिए, फ़तूर से इफ़्तार बना है और इफ़्तार से इफ़्तारी बना है। देखिए, और फ़तूर कहाँ से आया है? तो नाश्ता, यानी कि नाश्ता को अरबी में क्या कहते हैं हम लोग? फ़तूर कहते हैं। फ़तूर का मतलब होता है रोज़ा की भूख को तोड़ना, और फ़तूर से ही इफ़्तार बना है, ठीक है। और इफ़्तार से इफ़्तारी बनी हुई है, जिस भोजन से हम लोग अपने रोज़ा की भूख को तोड़ते हैं, यानी कि इफ़्तार करते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? इफ़्तारी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बताए हैं Sayyed suleman nadwi, इसी वजह से नाश्ता को हम लोग क्या कहते हैं? भूख तोड़ने की इस्तिलाह कहते हैं, ठीक है।
I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब आगे बताए हैं Sayyed suleman nadwi कि फ़ारसी ज़ुबान का एक लफ्ज़ है जिसका नाम है निहार। निहार जो है ना, ये नहार से बना होता है। ना का मतलब होता है नहीं और हार का मतलब होता है गज़ा यानी कि भोजन। नाहार का मतलब अगर कुल मिलाकर बात की जाए, ना का मतलब नहीं, हार का मतलब गज़ा यानी कि भोजन। मतलब नहार का मानी ये हुआ कि नहीं खाया हुआ, भोजन नहीं किया हुआ, ठीक है। और नहार से ही निहार मुंह बना है, यानी कि आप लोग कुछ डॉक्टर को ये कहते हुए सुने होंगे कि इसको निहार मुंह खाना है, यानी कि खाली पेट खाना है। निहार मुंह का मतलब क्या? निहार मुंह का मतलब होता है कि जब आप कुछ भी नहीं खाए हों। नहार का मतलब बिना खाए हुए, यानी कि भोजन नहीं किया हुआ। तो जब मुंह में आप कुछ भी नहीं डाले हों, कुछ भी नहीं खाए हों, तो उसको कहते हैं हम लोग निहार मुंह। और इसी वजह से डॉक्टर कहते हैं कि इस दवा को निहार मुंह खाना है, यानी कि जब आप कुछ भी नहीं खाए हो अपने मुंह में, उस वक्त आपको ये दवा खाना है और तब उसके बाद कुछ खा सकते हैं आप, ठीक है। तो ये निहार से, निहार कहाँ से, मतलब निहार किस तरह बना है? नहार से बना है। नहार से निहार बना है और निहार से निहार मुंह बना है और निहार से निहारी भी बना है, यानी कि निहार से एक लफ्ज़ निकल आता है निहारी। निहारी जो है ना, कहते हैं निहारी उस तरह के भोजन को कहते हैं जो खाली पेट खाई जाती है। जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, निहारी का मतलब, निहार का मतलब क्या? नहीं खाया हुआ। जब आप कुछ भी नहीं खाते हैं, मतलब आपका पेट खाली होता है, आप अपने मुंह में कुछ भी नहीं डाले रहते हैं, बिना खाए हुए रहते हैं, तो हम लोग उसको कहते हैं निहार। और निहार से क्या बनना है? निहारी बना हुआ है। और निहारी का मतलब तो मैं आप लोगों को बता दी कि वैसा भोजन, वैसा खाना जो हम लोग खाली पेट खाएं। और निहारी जो है ना, लखनऊ और दिल्ली में ख़ास हो गई, यानी कि सबसे ज़्यादा फेमस जो है ना लखनऊ और दिल्ली में निहारी है, यानी कि वैसा भोजन जिसको खाली पेट खाया जाए। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही खाने पीने की बात कर दी है Sayyed suleman nadwi, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को तला भुना, तला बघारा हुआ भोजन नहीं करना है, क्योंकि आप लोग जानते हैं आजकल सबसे ज़्यादा एसिडिटी का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब है तो समझिए कि आप लोगों का पूरा सिस्टम ख़राब है, यानी कि कुछ भी हो रहा है आज, मतलब सर दर्द कर रहा हो, बुखार लग रहा हो, या फिर यूँ कह सकते हैं कि कहीं शरीर में स्टोन बन रहा हो, पथरी बन रहा हो, कुछ भी, मतलब कि ज़्यादातर जो बीमारियां हो रही हैं वो डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं काम करने की वजह से ही हो रही हैं, ठीक है। तो कोशिश करें कि आप अपने पेट का आप अपना जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको स्ट्रांग रखें, ठीक है, सबसे ज़्यादा आजकल। और आजकल तो सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, हार्ट अटैक। और हालांकि कुछ डॉक्टर ये भी कह रहे हैं कि ये जो हार्ट अटैक का प्रॉब्लम है, कोविड नाइन्टीन जो बीमारी आई थी उसके बाद से ही ज़्यादा ये हार्ट अटैक की जो है ना संख्या देखने को मिल रही है।
हार्ट अटैक का केस बढ़ रहा है। और कुछ डॉक्टर का कहना है कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगवाने की वजह से, जो भी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगवाया है उसी को हार्ट अटैक आ रहे हैं। तो एक तरह से ये भी टेंशन है लोगों के बीच कि लग रहा है कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगवाने की वजह से ही तो हार्ट अटैक हो रहा है या फिर फालिज फालिज मार दे रहा है। तो इस पर अभी रिसर्च चल रहा है। कुछ डॉक्टर का कहना है कि हाँ, कोविड नाइन्टीन के वैक्सीनेशन से ही ऐसा हुआ है और कुछ डॉक्टर का कहना है ऐसा नहीं है। तो अब क्या होगा इस पर, मतलब इसके तह तक जाना चाहिए पूरी सिस्टम को, पूरा विभाग को, ताकि इसका सही जांच पड़ताल हो सके। और सही बात है, मतलब कि लोगों के अंदर एक तरह से डर पैदा हो गया है कि हम भी वैक्सीन लगवा लिए हैं, अब हमारा भी हार्ट अटैक हो जाएगा, हमको भी फालिज मार देगा, क्या ही बताया जाए। कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग टेंशन फ्री रहें। देखिए, जो कुछ भी आप लोग एक चीज़ याद रखिएगा कि इस दुनिया में कुछ भी होगा ना, खुदा के मर्ज़ी से ही होगा। खुदा के मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। अगर खुदा आज मौत लिखा है तो आज मौत हो जाएगा, अगर कल मौत लिखा है तो कल। मतलब हम लोग की जब पैदाइश होती है ना, उसी वक्त हमारी मौत भी तय हो जाती है कि कब हमारी मौत होगी, कहाँ होगी और किस वक्त होगी, ठीक है। तो खुदा के मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। हम लोग की मौत जब होनी होगी तभी होगी। तो इस चीज़ को लेकर अगर हम लोग टेंशन में आ जाए, प्रेशर में आ जाए और फ्रस्ट्रेशन, डिप्रेशन में चले जाए, तो फिर तो हो गई ख़त्म कहानी। मतलब कि इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि नुकसान ही नुकसान होगा। तो इस चीज़ को आप लोग अपने दिमाग से बाहर निकाल दें, ठीक है, खुदा पर सब कुछ छोड़ दें और जिस तरह आप लोग अपने ज़िंदगी को जीते हैं हंसते खेलते हुए, नॉर्मली उस तरह अपनी ज़िंदगी को जिए। सोचिए कि आप लोग कोविड नाइन्टीन वैक्सीन नहीं लिए हैं, उस तरीके से आप लोग रहें, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात आती है आहार की, यानी कि नहार से याद आया आहार का। आहार आप लोग सुने होंगे, शुद्ध हिंदी में आहार कहा जाता है, यानी कि वैसा भोजन जिससे हमें सभी तरह का न्यूट्रिएंट मिल जाए, यानी कि शरीर को ताकत मिले, एनर्जी मिले, ठीक है। लेकिन हमारे ज़ुबान में आहार आटे की उस लोई को कहते हैं जिसको हम लोग कागज़ या फिर कपड़े पर लगाते हैं उसकी क़ुव्वत बढ़ाने के लिए, यानी कि मजबूती बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो बस इतना ही बताया गया है आहार के बारे में। अब देखिए यहाँ पर Sayyed suleman nadwi बताए हैं कि अरबी में एक लफ्ज़ है कुल्लिया। देखिए इसको कल्लिया भी पढ़ सकते हैं, कुल्लिया भी पढ़ सकते हैं। हालांकि कुल्लिया लिखा जाता है, पढ़ा जाता है कल्लिया, तो आप इसको कुल्लिया पढ़िए, कलिया पढ़िए, बात एक ही है। तो अरबी में एक लफ्ज़ है कलिया, ठीक है। अरबी में कलिया का मानी होता है भुने हुआ, भुना हुआ गोश्त, यानी कि भुने हुए गोश्त को अरबी में कलिया कहते हैं। लेकिन हमारे ज़ुबान में कलिया जो है ना वो शोरबादार गोश्त को कहते हैं। तो बस इतना ही बताया गया है। आगे बढ़ते हैं। कोरमा आप लोग जानते होंगे, ये तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। और एक लफ्ज़ है अहदी और एक लफ्ज़ है अहदी। देखिए दोनों बिल्कुल सेम देखने में लग रहा है, लेकिन इस, ये जो लफ्ज़ है ना, इसके, इस लफ्ज़ में अलिफ़ के ऊपर ही ज़बर है, हे के ऊपर ज़बर नहीं है, बल्कि ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ में अलिफ़ के ऊपर भी ज़बर है और हे के ऊपर भी ज़बर है, यानी कि इसको पढ़ेंगे अहदी और इसको पढ़ेंगे अहदी, इसको अहदी, इसको अहदी। इस अहदी का मतलब होता है सुस्त और काहिल और इस अहदी का मतलब होता है एक। ध्यान से एक बार फिर से बता दे रही हूँ, ये जो अहदी पढ़ाएगा और ये जो अहदी पढ़ाएगा दोनों में अंतर है। इसमें जो है ना सिर्फ अलिफ़ के ऊपर ज़बर है और इसमें अलिफ़ और हे दोनों के ऊपर ज़बर है, इसी वजह से हम इसको पढ़ेंगे अहदी और इसको पढ़ेंगे अहदी। इस अहदी का मतलब होता है सुस्त और काहिल। सुस्त जो बड़ा इंसान होता है, काहिल इंसान, सुस्त, जहाँ जहाँ देखो सोया पटाया रहे, उस तरह के इंसान को क्या कहेंगे? अहदी कहेंगे। और एक होता है अहदी मतलब एक, किसी भी एक चीज़ को अहदी कहा जाता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। एक लफ्ज़ है सुर्खी। सुर्खी का मतलब होता है उन्वान यानी कि टाइटल। पहले के ज़माने में तो प्रिंटिंग मशीन थी नहीं, तो लोग कलम और दवात से लिखा करते थे, कुछ भी मतलब हाथ से ही लिखा करते थे। और सुर्ख का मतलब होता है लाल, यानी कि लाल कलर से वो टाइटल दे दिया करते थे, जिसको मतलब लाल मतलब क्या, सुर्ख, सुर्ख कलर से वो टाइटल दे दिया करते थे, जिसको सुर्खी कहा जाने लगा। ठीक है, अब धीरे धीरे प्रिंटिंग मशीन का इजाद हुआ। ठीक है, यानी कि प्रिंटिंग मशीन, जब प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार हो गया तो अब सब कुछ प्रिंट होने लगा। तो उस वक्त मतलब प्रिंटिंग मशीन जो प्रिंट होता था और जब टाइटल दिया जाता था तो लोग उसको भी सुर्खी कहने लगे, क्योंकि है तो वो टाइटल ही। तो यहीं से सुर्खी का इजाद हो गया। सुर्खी का मतलब क्या, उन्वान। एक तरह से देखा जाए तो ये भी एक तरह से सुर्खी ही है, यानी कि टाइटल ही है, भले ही ये रेड कलर से नहीं लिखा गया है, ब्लैक मार्कर से लिखा है, यानी कि ब्लैक कलर से लिखा गया है, लेकिन है तो ये टाइटल। तो सुर्खी का मतलब क्या है, उन्वान, यानी कि जो सुर्ख कलर से लिखा हो। अगर ये सुर्ख यानी कि लाल कलर से लिखा रहता तो ये ओरिजिनल सुर्खी कहलाता। अब ये डुप्लीकेट सुर्खी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कलई का मानी होता है सफ़ेदी और सफाई के, और फ़ारसी ज़ुबान में कलई को कहते हैं रांगा। कलई का मतलब क्या होता है, सफ़ेदी और सफाई, और फ़ारसी ज़ुबान में कलई को क्या कहते हैं, रांगा कहते हैं। यानी कि पहले जब पहले के ज़माने में तांबे के बर्तनों पर कलई चढ़ाई जाती थी। ठीक है, जिसको हम लोग कलई फेरना कहते थे। कलई किस लिए चढ़ाई जाती थी, तांबे के बर्तनों पर धब्बा हो जाता था ना, तो उसी धब्बा को छुपाने के लिए कलई फेरी जाती थी, यानी कि कलई की, कलई से यानी कि रांगा से रंगाई की जाती थी, जिसको हम लोग क्या कहते थे, कलई फेरना कहते थे। ठीक है, अब लोग धीरे धीरे रांगा भूल गए, यानी कि फ़ारसी ज़ुबान में इसको कहा जाता, क्या कहा जाता था, रांगा कहा जाता था। तो लोग रांगा ना कहकर कलई फेरना कहते थे कि तांबे के ऊपर कलई फेर दो। ठीक है, तो धीरे धीरे जो है ना कलई फेरना ही लोग बोलने लगे और रांगा को भूल गए। और कलई फेरना आप लोग जानते हैं। अब ये जो कलई फेरना है इसका मतलब क्या हो क्या लोग समझने लगे कि ऐब छुपाना यानी कि गलती को छुपाना, मतलब कि अगर तांबे के बर्तन में जो दाग धब्बे थे उसको छुपाने का काम ये कलई कर रहा था, यानी कि उस पर कलई फेर दिया जाता था तो नया बर्तन दिखने लगता था। उसी तरीके से कलई फेरना बोला जाने लगा, घर पर कलई फेरना, यानी कि घर पर दाग धब्बा हो गया है तो उस पर पेंट चढ़ा दो, यानी कि कलई फेर दो, ठीक है। उसी तरीके से इंसान कोई गलती कर दिया तो उसकी गलती को, उसके गुनाह को अगर आप छुपा दिए तो उसको कहते हैं हम लोग कलई फेरना, यानी कि ऐब को, गलती को छुपा दिया, ठीक है। तो कलई फेरना का मतलब क्या, ऐब छुपाना। और कलई खोलना का मतलब होता है ऐब ज़ाहिर करना। कलई खोलना का मतलब क्या, ऐब ज़ाहिर कर देना, गलती को छुपा देना। आप लोग सुने होंगे, बहुत सारे लोग बोलते होंगे आज तो तुम्हारी कलई खुलने वाली है। कलई खुलने का मतलब क्या, आज तुम्हारा राज खुलने वाला है, आज तुम्हारा ऐब यानी कि गलती ज़ाहिर होने वाली है। तो यहीं तक बस बस इतना ही बताया गया है इस चैप्टर में। ज़्यादा बताइए आप लोग, ये टफ चैप्टर था, बहुत ही आसान था। और फाइनली यहाँ पर चैप्टर नंबर थ्री कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को ये चैप्टर पूर्ण रूप से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में लिख कर बताएं। और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लेना है, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए फाइनली आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।